हेलो गाइज, आप सभी का Yash Mathematics Pathshala में स्वागत करता हूं। जैसा कि आपको पता है, हमारा जो सीरीज चल रहा है UP पीजीटी 2013, जिसके वन टू नाइन्टी क्वेश्चन सॉल्व हो चुके हैं, जो पिछली वीडियो में अपलोड किए जा चुके हैं। तो जिन किसी ने अभी तक पिछली वीडियो को नहीं देखा है वो जाके पिछली वीडियोज़ को देख सकता है। आइए गाइज क्वेश्चन नंबर 90 स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे एफ एक्स एक फंक्शन दे रखा है और जी एक्स एक फंक्शन दे रखा है गाइज, ठीक है। और हमसे पूछा है एक्स जो बिलोंग कर रहा है minus one to one close interval में बिलोंग कर रहा है, तो यहाँ पे रोले थ्योरम के लिए पूछा है कि एफ एक्स और जी एक्स क्या होंगे, बोथ आर डिफरेंशिएबल होंगे, बोथ आर, ठीक है, F x differentiable, g x not differentiable, g x differentiable, f x not differentiable and g x f x both are not differentiable. तो गाइस देख लीजिए दोनों एल्जेब्रिक इक्वेशन है, तो दोनों क्या होंगे, डिफरेंशिएबल होंगी। ऑप्शन नंबर वन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, माइनस वन टू वन पे, ठीक है। यही आगे इसके सोल्यूशन में लिखा हुआ है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं गाइज। तो यहाँ पे ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये सेकेंड क्वेश्चन देख लीजिए, इसमें आपको क्या निकालना है गाइज, आर्गूमेंट निकालना है। तो आर्गूमेंट क्या होता है, tan inverse y upon x होता है। और ये वाई अपॉन एक्स क्या होता है गाइज, आपकी जो भी पता है ये इस तरह की फॉर्म होती है, ठीक है, एक्स प्लस आई वाई। तो वाई यहाँ पे इमेजिनरी पार्ट होता है, एक्स आपका यहाँ पे रियल पार्ट होता है, ठीक है गाइज। तो यहाँ से निकाल लीजिए, इमेजिनरी पार्ट माइनस वन हो जाएगा और रियल पार्ट कितना हो जाएगा, माइनस रूट अपॉन थ्री हो जाएगा। तो माइनस से minus cancel, one upon root three किसकी वैल्यू होती है, टेन पाई बाई सिक्स की। तो टेन से टेन हट जाएगा, आंसर जो इसका आ जाएगा, आर्गूमेंट कितना आ जाएगा, पाई बाई सिक्स आ जाएगा गाइज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं गाइज, नाइन्टी थ्री। यहाँ पे लिखा है, एक क्यूबिक इक्वेशन दे रखी है कि मूल जो है हरात्मक, हरात्मक का मतलब इंग्लिश वाले समझ लीजिए, ये एचपी में दे रखा है, ठीक है गाइज। तो आपसे पूछा है तो मध्य मूल्य क्या होगा इसका, ये पूछा गया है, ठीक है गाइज। तो यहाँ पे ये तीन चीज़ें दे रखी हैं, मतलब चार ऑप्शन दे रखे हैं आपके लिए गाइज, देखिए इनको, ये चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। तो सबसे पहले ये जो सीरीज है उसके तीनों जो क्या रूट्स ले लेने, अल्फा बीटा गामा, वो किस में है, एचपी में है, ठीक है गाइज, एचपी में है। तो इनको उल्टा कर दीजिए तो वो किस में हो जाएंगे, एपी में हो जाएंगे गाइस, समझ रहे हो। और एपी में आपको पता है जो सेकंड टर्म होता है उसका डबल कर दो, फर्स्ट और लास्ट का सम कर दो, ये कंडीशन बन जाती है। तो यहाँ से ये कंडीशन बना ली गाइस, ठीक है। इसका एलसीएम लेके सॉल्व करते हैं, एल उसके बाद क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, इसमें एक अल्फा गामा जोड़ दीजिए तो इधर कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अब देखिए ये जो बन गया है थ्री अल्फा और गामा, थ्री अल्फा गामा की जो वैल्यू है ऊपर से देख लेंगे यहाँ से, थ्री अल्फा गामा यहाँ पे अभी नहीं दे रखा है, अभी निकाल लेंगे इसको, ठीक है गाइज। तो यहाँ पे कितना, beta gamma plus alpha beta plus gamma beta, ठीक है। अब यहाँ से जब इसको सॉल्व करेंगे, ये डायरेक्ट अभी जोड़ दिया, ये वैल्यू यहीं पे रहने दो, ये क्या हो गया, दो दो का मूलों का हो गया, प्रोडक्ट हो गया, sum of root of product. Sum of root of product क्या होता है गाइज, यहाँ से बना लीजिए। तो ये जो इक्वेशन दे रखी है sum of root of product क्या होता है, जैसे alpha beta beta gamma gamma alpha जब बनाओगे यहाँ से आप तो क्या बनेगा गाइस, तो वो बनेगा माइनस क्यू, सॉरी ये वाला प्लस हो जाएगा, क्यू अपॉन वन आ जाएगा, एक्स एक्स का कॉफिशिएंट आ जाएगा, ठीक है गाइज, एक्स का कॉफिशिएंट बटे में एक्स क्यूब का कॉफिशिएंट, तो ये क्या बन जाएगा तुम्हारा, ठीक है, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha क्या बन जाएगा, क्यू बन जाएगा। तो ये यहाँ से निकाल लिया sum of root of product से, ठीक है गाइज, दो दो के मूलों का योग गुणनफल का योगफल निकाल लिया। तो यहाँ से ये कितना आ रहा था अभी गाइज निकल के, ये क्वेश्चन से निकल के आया है, और ये मतलब ये अभी हमने निकाला और ये क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आ गया। तो यहाँ से जो थ्री अल्फा गामा हुआ वो किसके इक्वल हो गया, क्यू के इक्वल हो गया गाइज, ठीक है, तो ये क्यू के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ से हम जब क्यू निकाल लिए, अब ये देखो यहाँ पे क्यू, यहाँ पे क्या किया है, ऊपर नीचे बीटा नहीं था तो बीटा से मल्टीप्लाई कर ली। अब बीटा क्या हो जाएगा, ये क्वेश्चन से फिर निकाल लेंगे, sum of root sum sorry product of root, product of root क्या हो जाएगा, माइनस कांस्टेंट टर्म अपॉन में एक्स क्यूब का कोफिशिएंट आ जाएगा। तो कांस्टेंट टर्म कितना है आपका, माइनस पी था, तो माइनस पी अपॉन में वन, तो ये कितना हो जाएगा, पी हो जाएगा। तो ऊपर कितना आ चुका, पी अपॉन में कितना आ चुका गाइस, बीटा आ चुका है। और आपको बीटा ही निकालना था क्योंकि मध्य वाला निकालना था, अल्फा बीटा गामा, तो आपको बीटा फाइंड करना था। तो बीटा की वैल्यू यहाँ से निकाल लेंगे, कितना आ जाएगा, थ्री पी अपॉन क्यू। ये गाइज इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, आर वास्तविक मतलब रियल जो नंबर्स है उनका सेट दे रखा है, ठीक है, रियल नंबर्स का आर कोई सेट है, R is the set of real numbers, okay guys, देख लीजिए R is the set of real numbers. Then एक मैपिंग हो रही है are to are, तो यहाँ पे बताना है कि मैपिंग नहीं होगा, कब नहीं होगा, ये किस फंक्शन से, सॉरी ये मैपिंग नहीं होगी, ये बतानी है आपको। अब ये क्या बतानी है देख लीजिए, are to are mapping हो रही है, ठीक है। अब are to are कौन सा ऐसा जो होगा इसमें फंक्शन जिसपे जो मैपिंग होगी वो एग्जिस्ट नहीं करेगी, यही इंग्लिश में क्वेश्चन दे रखा है, ठीक है गाइस, अभी जो बोला था। अब इसको देख लीजिए, अगर हम बात करते हैं जो log f x equal to log x की बात करते हैं, अब आर इधर भी है आपका, ठीक है, आर से आर पी मैपिंग हो रही है, तो आर में कितना होगा, minus infinite to plus infinite तक के सारे नंबर होंगे, बट जो लॉग होता है वो माइनस के नंबर्स पे डिफाइन होता ही नहीं है, ठीक है। तो ये सारी वैल्यू की इमेज यहाँ मिलेगी नहीं, जब यहाँ इन पे मिलेगी नहीं तो इन सारी वैल्यू की जब इमेज नहीं मिलेगी गाइस तो क्या हो जाएगा, ये जो होगा वो मैपिंग नहीं होगी। तो किस पे नहीं होगी, क्योंकि इसमें नेगेटिव नंबर्स तो होंगे डोमेन में, बट वो नेगेटिव नंबर्स किस में नहीं होंगे, कोडोमेन में बिलोंग नहीं कर रहे होंगे उनकी कोई भी इमेज, इसलिए ये जो फंक्शन होगा ये मैपिंग नहीं होगी। अगला क्वेश्चन देख लीजिए guys, alpha beta gamma delta are the roots of the equation. ये कैसी हुए, मतलब बाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखा है। Then the value of the problems alpha beta gamma plus gamma alpha gamma delta, मतलब ये चार दे रखे हैं आपको, पढ़ लीजिए, ठीक है, टाइम वेस्ट नहीं करना, आप देख सकते हो। और यहाँ पे ये चार वैल्यू आपको दे रखी है, इनकी वैल्यू क्या होगी, तो सिंपली इस क्वेश्चन को अच्छे से समझ लीजिए। पहले ये इक्वेशन दे रखी है फोर्थ डिग्री की, ठीक है, तो फोर्थ डिग्री में अल्फा बीटा गामा डेल्टा, तो अल्फा बीटा गामा डेल्टा ये क्या होना चाहिए था, माइनस का जो होना चाहिए एक्स क्यूब का कोफिशिएंट, अपॉन में एक्स की पावर फोर का कोफिशिएंट, तो एक्स क्यूब तो है ही नहीं, तो ये क्या हो गया, इनका सम कितना आ जाएगा गाइस, जीरो। और ये वाला टर्म क्या आ जाएगा, लास्ट वाला, क्रम से चलते हैं, पहला plus minus plus minus plus, इस तरह से चलते, क्यूब वाला नहीं है इसमें, अब क्यूब वाला दे नहीं रखा तो वो भी होगा यहाँ पे, तो अल्टरनेट जब लास्ट वाले में आएंगे तो वो क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, अर्थात कांस्टेंट टर्म होगा अपॉन में एक्स की पावर फोर का कोफिशिएंट होगा, तो के अपॉन वन, ये दो चीज़ें निकाल ली। अब इनकी हेल्प से देखो कैसे निकालते हैं। अब यहाँ पे देखिए गाइज, यहाँ जो दे रखा है अल्फा बीटा गामा, अब इस वाली इक्वेशन से निकालो, अल्फा बीटा गामा की वैल्यू क्या निकाल सकते हो, माइनस डेल्टा निकाल सकते हो। तो ये तीन तीन दे रखे हैं सभी में, और यहाँ चारों की वैल्यू क्या दे रखी है, जीरो। तो जो तीन दे रखे हैं उसको एक साइड रहने दो, बचे हुए को दूसरे साइड ले जाओ, तो इन तीनों की वैल्यू ये आ जाएगी। ठीक है गाइज, अब यहाँ से देखिए आप, और इन सभी चारों यहाँ पे कितने माइनस आ चुके हैं, चार, और चार माइनस आने से क्या हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा। तो अल्फा बीटा गामा डेल्टा और अल्फा बीटा गामा डेल्टा की वैल्यू अभी आप निकाल चुके हैं, कितना आ गया, के। तो K is the correct answer. Okay guys, next question देख लीजिए। आ, क्या लिखा है, एक पार्टिकल है इस प्रकार प्रक्षेपित किया जाता है, मतलब फेंका जाता है या प्रोजेक्टेड किया जाता है जी, उसका जो क्या दे रखा है, उसकी जो रेंज, मतलब क्षैतिज परास का मतलब हॉरिजॉन्टल जो रेंज अधिकतम हो, और उसकी जो महत्तम ऊंचाई और क्षैतिज परास का अनुपात पूछा है, मतलब मैक्सिमम हाइट और उसकी जो रेंज है उसका मतलब अनुपात रेशियो क्या होगा। ये चार ऑप्शन है आपके सामने, देख लीजिए गाइज। तो इसको किस तरह से सॉल्व करोगे, इसका यहाँ पे सोल्यूशन नहीं दे रखा गाइज, मैं नेक्स्ट वीडियो में इसका सोल्यूशन दे दूंगा 96 क्वेश्चंस का, वो छूट गया होगा, बट आप दोनों का फार्मूला लगाइए और दोनों को एक दूसरे के अपॉन में कर दीजिए गाइज, ठीक है। तो इसका आंसर मिल जाएगा आपके लिए। ओके गाइज, अभी मैं नेक्स्ट वीडियो में इसका आंसर अपलोड कर दूंगा। तो देख लीजिए गाइज ये वाला क्वेश्चन, इसमें ई की पावर साइन इनवर्स एक्स का साइन इनवर्स एक्स के सापेक्ष में क्या करना है, डिफ्रेंशिएशन करना है। तो क्या है, इसको u मान लीजिए, अब u का x के रिस्पेक्ट में कर लिया पहले, ठीक है, e की पावर x का तो e की पावर x रहता है, फिर x जो पावर में x है वो क्या है, साइन इनवर्स x है, साइन इनवर्स x का डिफ्रेंशिएशन ये हो जाता है, तो यहाँ से ये आ चुका है गाइस, ठीक है। अब क्या करना है आपके लिए, b वाले को जो माना था उसको भी कर लीजिए, तो b sign का करेंगे ये हो जाएगा, तो ये वाला ऊपर रखिए और इसको नीचे रखिए, जिसके रिस्पेक्ट में करना है उसको नीचे रखना होता है गाइस, ठीक है। जब करोगे तो ये इससे क्या होगा, कट जाएगा, सिंपली क्या आ जाएगा, ई साइन ई साइन की पावर कितना आ जाएगा, साइन इनवर्स एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए गाइज, ये d ओवर डी एक्स इससे बिलोंग कर रहा है, d लिख सकते हो इसको, जो d लिखा हुआ है, ठीक है। तो साइन इनवर्स एक्स, ये मतलब आपने homogeneous linear differential equation with constant coefficient पढ़ा होगा, ठीक है, बेसिक का टॉपिक है। तो यहाँ पे इन, ये इसका क्या निकलवा रहा है, पी आई निकलवा रहा है, सी एफ तो निकल चुका है, क्या पूछा है आपसे, पी आई पर्टिकुलर इंटीग्रेशन पूछा गया है इसका। तो कैसे निकालेंगे गाइज, आपको पता है साइन एक्स का जो भी कोफिशिएंट होता है वो डी स्क्वायर के साथ नेगेटिव में रखा जाता है, ठीक है। जैसे डी स्क्वायर इक्वल टू, जैसे अगर यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट ए होता तो वहाँ पे हमें ए स्क्वायर रखना पड़ता। अभी आपका कोफिशिएंट क्या है, माइनस सॉरी वन है, तो डी की जगह कितना रखना पड़ेगा, तो डी स्क्वायर की जगह आपको रखना पड़ेगा माइनस वन, डी की जगह नहीं रखना, डी स्क्वायर की जगह माइनस वन रखना है, तो डी स्क्वायर की जगह सॉरी कितना रख देंगे, माइनस वन रख देंगे गाइस, ठीक है। और minus one plus one cut जाएगा। अब वन डी का मतलब होता है डिफ्रेंसिएशन, वन अपॉन डी का मतलब होता है इंटीग्रेशन। तो साइन एक्स का जब इंटीग्रेशन करेंगे गाइस तो कितना हो जाएगा, माइनस का cos x, this is the right answer. अगला क्वेश्चन देख लीजिए 99 क्वेश्चन गाइस, यदि डब्लू जो दे रखा है इकाई का सम्मिश्र मूल हो, मतलब इकाई का मतलब ये दे रखा है आपको इकाई घनमूल दे रखा है, ठीक है, यूनिट क्यूब, then the साड़ी की वैल्यू पूछी गई, तो आपको इस साड़ी की वैल्यू मतलब ये जो साड़ी का मतलब डिटर्मिनेंट है इसकी वैल्यू क्या होगी गाइस, ठीक है। मतलब ओमेगा लिखा हुआ है, ये डब्लू तरह डिनोट किया गया है, डब्लू नहीं लिखा, omega, omega is the cube root of unity, ठीक है सर। अब क्या होगा, ओमेगा होगा, आई होगा, माइनस वन होगा, जीरो होगा। तो आपको पता है क्यूब रूट ऑफ यूनिटी की दो कंडीशंस होती है, एक omega cube equal to one होता है गाइज, और दूसरा यहाँ पे लिखा one plus omega plus omega square equal to क्या होता है, जीरो होता है। ये डिटर्मिनेंट नोट कर लिया। अब यहाँ पे क्या किया गाइज, जो ये आर वन, are to और आर थ्री, ठीक है गाइज, ये आर वन हो गया, दूसरा are to हो गया, तीसरा आर थ्री हो गया। अब आर वन और आर थ्री को ऐड किया, ठीक है, और आर वन में लिख दिया, तो आर वन आर थ्री को ज़रा ऐड करो तो वन माइनस आई, तो कितना हो जाएगा वन माइनस आई, ये और ये ऐड करेंगे कट जाएगा, खाली कितना बचेगा, ठीक है, ओमेगा से ओमेगा कट जाएगा जो भी बचा, और ये क्या बच जाएगा, वन आ जाएगा माइनस का, ठीक है, ये ओमेगा स्क्वायर माइनस वन, तो ये हो गया, यहाँ लिख दिया। अब नेक्स्ट लाइन में देखिए फिर से, अब क्या कर दीजिए, जो यहाँ पे आ रहा है ना, ये देखो ऊपर नीचे वाली दोनों लगभग सेम आ रही है, तो दो जीरो मिल जाएंगे आपको। तो आर वन से are to को क्या कर दीजिए, माइनस कर दीजिए, आर वन से are to को माइनस करेंगे दो जीरो मिल गए। अब दो जीरो जब मिल गए, अब यहाँ पे ये वैल्यू भी देखिए, इसकी वैल्यू भी क्या होती है गाइस, जीरो होती है। अब एक रो पूरा या एक कॉलम पूरा अगर जीरो हो जाए किसी भी डिटर्मिनेंट का, तो उसकी वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी गाइज, जीरो आ जाएगी। और ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आ गया आपके सामने। इसको देखो कैसे सॉल्व करते हैं, बाय the definition इसका ध्यान रखना, आ, ये जो दे रखा है आपको, ठीक है, तो जहाँ पे P दे रखा है वहाँ पे हम A का यूज कर लेते हैं, जहाँ Q दे रखा है वहाँ पे B का यूज कर लेते हैं, और असली नहीं तो इसको सॉल्व करना पड़ता है, ठीक है। डेबर जेड जो दे रखा है, जेड दे रखा है, इसका एक्स के रिस्पेक्ट में एक बार डेरिवेटिव करो, एक बार वाई के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करो, ठीक है गाइस। तो उस तरह से हम इसको निकाल देंगे। जब हम इसका x में करेंगे तो कितना आ जाएगा, p आ जाएगा। जब इसका y में करेंगे तो कितना आ जाएगा, q आ जाएगा। तो डेबर z over डेबर x equal to p आएगा, डेबर z equal to डेबर y equal to q आएगा। उसको a और b कंसीडर कर लीजिए, ठीक है, तभी p equal to A R रख दो और q equal to v रख दो, तो इस द फर्स्ट आंसर इसका करेक्ट आंसर। ऐसे कोई भी क्वेश्चन मिलेंगे डिफरेंशियल इक्वेशन के, डायरेक्ट वैल्यू सॉल्व कर दो, p की जगह a रख दो, b की जगह q रख दो, ठीक है गाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये क्वेश्चन आपको दे रखा है, इसमें आपसे पूछा गया है के योग का वर्गमूल ज्ञात करो। तो पहले तो हमें इनका सबका क्या निकालना है, समेशन निकालना है, योग निकालना है, ठीक है, सम निकालना है। उसके बाद जो सम आएगा उसका क्या करना है, हमारे लिए स्क्वायर रूट लेना है। तो सबसे पहले इसको हमने एस कंसिडर कर लिया। अब ये देखो ए पी भी चल रहा है वन टू थ्री फोर, और दूसरे नंबर पे देखो x, x square, x cube चल रहा है, तो जी पी भी चल रहा है। ए पी और जी पी दोनों मिक्स सीरीज चल रही हैं, ठीक है। जब ऐसी सीरीजें चलती हैं तो जीपी का जो हमारा आ, क्या होता है, रेशियो होता है, ठीक है, सॉरी कॉमन रेशियो होता है, उससे हम दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो यहाँ से देखो जीपी का कॉमन रेशियो कितना बढ़ रहा है, हर बार में एक्स बढ़ रहा है, तो एक्स से मल्टीप्लाई कर दो पूरे में। अब जो इक्वेशन फर्स्ट है, ये पहले वाली एस वाली, इसमें एक्स से मल्टीप्लाई करके एक एक स्थान जो है पीछे से लिखना स्टार्ट करेंगे, एक्स को एक्स के नीचे ही लिखना, वन के नीचे वन लिखना। फिर क्या करना है, ये वन और ये टू, वन से टू को क्या कर दो, माइनस कर दो। तो वन से जब टू को माइनस करेंगे तो एस कर लेते कॉमन यहाँ से, तो वन माइनस एक्स हो जाएगा, और यहाँ से वन टू एक्स, तो ये वाला बन गया। अब ये कैसी सीरीज है गाइज, ओनली जीपी सीरीज है, और ये कहाँ तक है, इनफाइनाइट तक है। तो इनफाइनाइट सीरीज की एपी टर्म का फॉर्मूला क्या होता है, A upon one minus R होता है, तो वो लगा दो। यहाँ पे ए कितना दे रखा, वन दे रखा, आर कितना दे रखा, एक्स दे रखा, तो one upon one minus x हो जाएगा, ठीक है गाइज। और ये वन माइनस एक्स भी इधर नीचे आ गया, तो ये आ चुका है। तो एस इक्वल टू इनका सम कितना आ गया, one upon one minus x का होल स्क्वायर। हमें क्या निकालना था, स्क्वायर रूट निकालना था, तो दोनों तरफ स्क्वायर रूट कर लीजिए, तो एस का स्क्वायर रूट कितना आ गया, square root S of one upon one minus x is the correct answer, ठीक है guys. Question number one hundred two देख लेते हैं, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिप्रेजेंट द कोन, ठीक है। तो देखिए क्या लिखा है, the given equation A x square B y square C Z square two u x two b y two w z plus d, ये आपकी जो इलिप्स सॉरी स्फीयर होता है उसकी स्टैंडर्ड इक्वेशन दे रखी है, ठीक है, स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ इलिप्स। तो आपसे पूछा गया ये कोन को रिप्रेजेंट करेगा, तो कोन को रिप्रेजेंट करने के लिए क्या होता है, इसके सारे के सारे टर्म क्या होने चाहिए, सेकंड डिग्री में होने चाहिए। तो यहाँ पे सेकंड डिग्री में कौन कौन से नहीं है, you we x वाला और डी वाले में तो एक भी पावर नहीं है। तो इनमें क्या करो, एक ऐसा वेरिएबल ले लो जिससे मल्टीप्लाई करें, इन सबको सेकेंड डिग्री में बनाना है, और उस वेरिएबल की वैल्यू वन कंसीडर कर लेते हैं, ठीक है। तो ये तो सेकेंड में है, सेकेंड में है, ये नहीं था टू you x तो एक टी से मल्टीप्लाई कर ली, टू बी बाई नहीं था एक, ठीक है। अब डी कांस्टेंट है तो इसमें टी स्क्वायर से मल्टीप्लाई करनी पड़ी। अब क्या करते हैं, ये जो एफ आया उसका तीनों के रिस्पेक्ट में, ये जो इसको एफ कंसीडर किया है गाइज, ये देखिए इसका एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियल डेरिवेटिव, वाई के रिस्पेक्ट में, जेड के रिस्पेक्ट में, तीनों के और टी के रिस्पेक्ट में, चारों के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे, फिर चारों को क्या कर लेंगे, जीरो कर लेंगे, ठीक है गाइज। और जैसे डेरिवेटिव करेंगे वहाँ फिर टी की जगह कितना लगा देंगे, वन, तो चार इक्वेशनें बनेंगी, वहाँ से एक्स बाई जेड, ठीक है गाइज, उनकी वैल्यू निकाल लेना है, फिर यहाँ पे लगा देना है।
अब यहाँ से देखो इसका पार्शियल डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में किया, इक्वल टू जीरो कर लिया, तो एक्स इक्वल टू कितना आ चुका, और टी की जगह पहले ही वन लगा दिया, x equal to u upon a, y equal to v upon b, ठीक है, और c equal to minus w, एक निकाल लो, बाकी सिमिलरली करके लिख देना, बाकी टी वाला अलग से कर लेना। अब टी वाले के लिए किया तो ये आ गया गाइस, ठीक है। अब यहाँ पे टी इक्वल टू वन रख दिया, अब यहाँ पे यू बी डब्ल्यू की वैल्यू मिल चुकी है, तो यू बी डब्ल्यू की वैल्यू यहाँ लगा दीजिए गाइस, आपका यही है, क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके गाइस, तो this is the correct answer, क्योंकि ये सारे कैसे होंगे, नेगेटिव होंगे एक्स की वैल्यू के साथ, तभी जो डी इधर से इधर ले जाएंगे ये भी नेगेटिव हो जाएगा और सबका माइनस कैंसिल हो जाएगा। तो ये करेक्ट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई कंपटीशनों में लगातार ऐसा ही सेम क्वेश्चन आ चुका है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए 103, a particle is throw with velocity at 2943 metre per second from 30 degree horizontal, find the time period of particle, जहां आपको जी दे रखा है 9.8 metre per second square. Okay guys, तो आपको यू पता है सिंपली, ठीक है, अल्फा पता है, आपसे क्या पूछा गया, टाइम पीरियड पूछा गया, तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला क्या होता है, T equal to two u sine alpha upon g होता है, ठीक है गाइस। तो यू पता है, अल्फा पता है, जी पता है, तो सबकी वैल्यू को यहाँ पे पुट कर दीजिए गाइस, ठीक है। तो सभी की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दी, तो पुट करने के बाद जो बचा वही इसका आंसर हो जाएगा गाइस, ठीक है। तो ये जो जी की वैल्यू है वो 981 मीटर पर सेकंड स्क्वायर दे रखी है, 981, ठीक है गाइस, 9.8 नहीं दिया है, तो ये दे रखा है, बस सिंपली फार्मूले में यूज करो और वैल्यू निकाल दो। 104 क्वेश्चन देख लीजिए, यदि कोई पार्टिकल, ठीक है, अचर गति, अचर गति का मतलब होता है कांस्टेंट वेलोसिटी से, ठीक है, मोशन कर रहा है के अनुदिश क्या गतिमान है, तो उसका क्या करना है, हमें क्या निकालना है, त्वरण निकालना है। त्वरण का मतलब उसका क्या निकालना है गाइस, एक्सीलरेशन निकालना है। तो एक्सीलरेशन निकालने के लिए आपको एक चीज़ ध्यान रखना, आपने जो डायनामिक्स में ये फा-, सारे फार्मूले पढ़े होंगे, रेडियल एक्सीलरेशन का ये जो फार्मूला होता है, ठीक है गाइज, ये क्या हो गया आपका रेडियल एक्सीलरेशन का फॉर्मूला हो गया, और ये ट्रांसवर्स एक्सीलरेशन हो गया। आपसे एक्सीलरेशन पूछा है, पर्टिकुलर नाम नहीं दिया, तो इन दोनों का रिजल्टेंट निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो पहले हमें क्या दे रखा है, देखो थीटा, ये क्या होता है आपका एंगुलर वेलोसिटी, और ये कर्व दे रखा है। तो सबसे पहले इस कर्व का आर डॉट निकाल लीजिए, मतलब आर डॉट का मतलब हो गया D R over D T, D theta, ठीक है। तो एक बार थीटा के रिस्पेक्ट में इसका डेरिवेटिव कर लिया तो ये आ चुका है, ठीक है गाइज। और ये जो है ये दे रखा था डबल डेरिवेटिव, क्या दे रखा था, ओमेगा दे रखा था, तो उसको हमने क्या कर लिया, ओमेगा। ये सिंगल होगा, सॉरी डबल डॉट नहीं है, ये सिंगल डॉट लिखा हुआ है, यहाँ पे गलत लिखा है, ये सिंगल डॉट होगा, ठीक है। सिंगल डॉट का मतलब थीटा का रिस्पेक्ट में एक बार डेरिवेटिव, तो उसको ओमेगा लगा दिया थीटा की जगह, ठीक है गाइज। अब ये दे रखा था ऊपर, अब इसका एक बार और डेरिवेटिव कर लिया, एक बार और डेरिवेटिव किया तो फिर से हमारा थीटा डॉट आ जाएगा, तो ये आर डबल डॉट क्या आ चुका, ए ओमेगा स्क्वायर ई की पावर थीटा। ओमेगा यहाँ कांस्टेंट है, ऐसे रेडियल निकाल लिया, रेडियल का फॉर्मूला ऊपर दे रखा था तो रेडियल निकाल लो। मतलब अब आपको R dot R double dot मिल चुके हैं, दोनों की वैल्यू इक्वेशन में लगा दो तो ये क्या आ चुका, जीरो। अब ट्रांसवर्स एक्सीलरेशन निकाल लो इस फार्मूले में लगा के गाइस, ठीक है। अब ट्रांसवर्स आ चुका है, दोनों यहाँ पे निकल चुके हैं। अब उनका रिजल्टेंट निकालना है तो रेडियल का स्क्वायर प्लस ट्रांसवर्स का स्क्वायर, दोनों का क्या कर लो, स्क्वायर रूट निकाल लो। और इसको निकालने के बाद आपका क्या निकल के आ रहा है गाइस, देखिए ये निकल के आ रहा है, ठीक है। फोर का टू आर स्क्वायर का आर ओमेगा की पावर फोर का ओमेगा स्क्वायर, तो बाकी टू ओमेगा स्क्वायर तो कांस्टेंट है, तो प्रोपोर्शनल किसके हो जाएगा, आर के। तो रेडियल एक्सीलरेशन किसके प्रोपोर्शनल है, आर के, ठीक है गाइज। ये आपको क्या दे रखा है, डबल इंटीग्रेट दे रखा है और इसका आपको इंटीग्रेशन करना है, तो बहुत ही आसान है। पहले किसके रिस्पेक्ट में करोगे, ठीक है, एक्स के रिस्पेक्ट में कर लीजिए, क्योंकि एक्स की लिमिट दे रखी है तो आप पहले वाई के रिस्पेक्ट में करिए। ये ध्यान रखिए, जब लिमिट एक्स की है तो डिफ्रेंसिएशन वाई के रिस्पेक्ट में करना पड़ेगा, सॉरी इंटीग्रेशन वाई के रिस्पेक्ट, अर्थात एक्स की लिमिट एक्स की फॉर्म में नहीं, ये वाई की है। तो सबसे पहले किसके फॉर्म में करिए, वाई के रिस्पेक्ट में करिए। जब वाई के रिस्पेक्ट में करोगे तो उस समय गाइज एक्स क्या होगा, कांस्टेंट होगा, तो वाई का करोगे तो वाई स्क्वायर अपॉन टू आ जाएगा। तो वाई का y square upon two limit क्या करोगे, जीरो से वन माइनस एक्स कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये लगाएंगे तो ये बन जाएगा, ठीक है, एक्स की जगह वाई की जगह कितना लगाना, वन माइनस वाई का स्क्वायर, जो टू है वो बाहर हो जाएगा। अगली बार में लोअर लिमिट क्या है, जीरो, तो कुछ इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अब इसकी एक्स का होल स्क्वायर खोल के इसका फिर एक्स से कर दो मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करने पे आपके पास ये लाइन बन जाएगी। अब इसका अलग अलग इंटीग्रेशन कर लीजिए गाइज, एक्स का एक्स स्क्वायर अपॉन टू और ये टू एक्स स्क्वायर का two x cube upon three और एक्स की, की पावर एक्स क्यूब का एक्स की पावर फोर, फिर ठीक है सबकी जगह क्या लगा देना है, जीरो से वन उसका लिमिट लगा देना, इसको तो सॉल्व कर ही सकते हैं सभी लोग, ठीक है। तो ये इसका क्या हो जाएगा, one upon twenty four is the correct answer. तो गाइज आज आपके लिए मैंने ninety one to one hundred five मतलब फिफ्टीन क्वेश्चन करा दिए हैं इस वीडियो लेक्चर में। आगे की वीडियो लेक्चर सीरीज जारी रहेगी, ठीक है। वन ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन आते हैं, वो सारे क्वेश्चंस मैं अगली वीडियो में कवर कर दूंगा। अगली वीडियो जो आएगी वो ट्वेंटी क्वेश्चंस की होगी। तो गाइज अगर आपको ये चैनल अच्छा लगा हो, सारे क्वेश्चंस अच्छे लगे हो, पढ़ाने का मेथड अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। Thank you guys for watching this video.